दोस्तों ये क्या हुआ dunki के साथ ऑन डे टू, यानी कि इसके वेरी फर्स्ट फ्राइडे के दिन, यानी कि सलार के क्लास के बाद। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका dunki के दूसरे दिन के Final Prediction के एपिसोड में। देखो भाई, आप लोगों को गाइस पता ही होगा कि इस मूवी का डे वन का कलेक्शन कैसा रहा। हालांकि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था, लेकिन भाई कहने की बात यह है कि आप मेकर्स ने भी दोस्तों एक पोस्टर दे दिया, क्योंकि देखो भाई जब मूवी सौ डेढ़ सौ करोड़ रुपए कमाती है वर्ल्ड वाइड तो मेकर्स पोस्टर देते हैं, तो भाई यहाँ मज़ा आता है। लेकिन गाइस जब वैसी कमाई नहीं होती तो मेकर पोस्टर देते ही नहीं है। लेकिन गाइस यहाँ पर रेड चिलीज वालों ने देर ही सही पोस्टर दिया। हालांकि देखो भाई ये मूवी हमें पहले से पता थी कि वैसी ओपनिंग नहीं लेगी जिस तरीके से पठान जवान ने ली थी, लेकिन गाइस फिर भी एक्सपेक्टेशन था कि ये मूवी एटलीस्ट अस्सी नब्बे करोड़ तो कर सकती थी। लेकिन गाइस यहाँ पे जो मेकर्स ने नंबर दिए वो काफ़ी शॉकिंग है। हालांकि देखो भाई मैं ये कहूँगा कि ये मूवी, अभी भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये मूवी कछुए की रेस चलेगी दोस्तों। और ये मूवी दोस्तों मुझे लगता है कि एटलीस्ट बॉक्स ऑफिस में सुपर हिट तो ज़रूर होगी, क्योंकि इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका बजट। और गाइज ये जो मूवी है इसके पाँच भाई पाँच दिन का एक्सटेंड वीकेंड है। तो गाइज देखो अभी भी जिस तरीके की आज की ऑक्यूपेंसी आई है क्लैश के बावजूद ये एक अच्छा अमाउंट मुझे लग रहा है कि गाइज हासिल कर सकती है। तो क्या करेगी दोस्तों आज ये कमाई करने के बाद, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, अरे भाई चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हम लोग यहाँ पे रिपोर्ट्स देते रहें और कुछ भी अपडेट छूटे ना। तो करो भाई लाइक और सब्सक्राइब। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, लेट्स स्टार्ट. दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करें कि दूसरा दिन यानी कि फ्राइडे के दिन दोस्तों ये क्लैश के बावजूद कितना कलेक्शन कर रही है। देखो भाई ये बात हम सबको पता है कि आज शोज़ गिरे हैं, और ऐसा नहीं है कि कोई एक डेढ़ हज़ार शो गिरे हैं, बहुत अच्छे खासे शोज़ गिरे हैं। इवन आप लोग कह सकते हो कि चार चार पाँच पाँच हज़ार शोज़ गिरे हैं। तो गाइज़ फ़र्क पड़ा है जी गाइज, और फ़र्क पड़ेगा ही क्योंकि क्लैश था और ऊपर से guys second day first day का एक्साइटमेंट ज़्यादा होता है। तो गाइज़ यहाँ पे फर्स्ट डे की सेकंड डे की बात करें उससे पहले मेकर्स ने दोस्तों कुछ इस तरीके का ऑफिशियल पोस्टर दिया है। गाइस यहाँ पे विनिंग लव वर्ल्ड वाइड 58 करोड़ दोस्तों इसका ग्रॉस कलेक्शन दुनिया भर से हुआ है। हमने 62 टू 63 करोड़ की बात की थी, लेकिन गाइज मुझे लग रहा था कि इस मूवी की जो कमाई है वो कुछ इस तरीके से हुई होगी, जबकि मैंने आपको कहा था कि मेकर्स के रिपोर्ट्स का हम करेंगे इंतज़ार। 28 करोड़ ट्रेड ने कहा, लेकिन गाइज यहाँ पे मेकर्स ने उनतीस करोड़ के कुछ रिपोर्ट बताए हैं। 29 करोड़ नेट कलेक्शन, जो कि गाइज हमारे Prediction के अनुरूप ही था। उनतीस करोड़ दोस्तों हमने कुछ कहा था। बाकी दोस्तों इसका ग्रॉस कलेक्शन होता है लगभग thirty four point eight zero crore. Overseas से इस मूवी ने, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि लगभग twenty three point two zero million का मिलियन बोल रहा हूँ करोड़ की कमाई की, तेईस करोड़ बीस लाख रुपए, जो होता है two point eight million U S D. तो गाइज़ ठीक है, ठीक है, अगर ये एक्शन मूवी होती तो गाइज़ यही अमाउंट चालीस करोड़ होता है या फिर पैंतीस करोड़। तो कह सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे विथ क्लैश इसने ओवरसीज में भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है, क्योंकि उस दिन सलार के प्रीमियर्स चल रहे थे बहुत तगड़े। और कह सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे आज एक्वामैन लगी है तो हो सकता है कि दोस्तों ओवरसीज में फ़र्क पड़े। लेकिन देखो कल जो गाइज कलेक्शन जो आया है ओवरसीज़ में, ये कल मिड वीक था, आज तो वीकेंड है। देखते हैं गाइज ओवरसीज़ में आज क्या छलांग लगता है या नहीं, क्योंकि गाइज ये जो टॉपिक है ये बाहर के देशों के लोगों को भी गाइज रिलेटेबल लगेगा। तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन आप लोग कह सकते हो कि 58 करोड़ का हमारे पास ऑफिशियली फिगर आ चुका है। बात करते हैं नाउ सेकेंड डे दोस्तों किस तरीके का इसका हिसाब किताब रहा। और मैंने आपको कहा था कि आ, सलार के दोस्तों जो रिव्यूज़ हैं उससे फ़र्क पड़ेगा। और देखो भाई सलार के सलार तो मूवी मुझे सही लगी, लेकिन गाइस देखो अभी यहाँ पे जो लोग हैं मिक्स रिव्यूज़ आ रहे हैं वहाँ से, और क्रिटिक्स और यहाँ पे जो यूट्यूबर्स हैं वो भी गाइस मिला जुला ही रिस्पांस दे रहे हैं। आपसे पूछना चाहता हूँ आपको कैसा लगा सलार। लेकिन गाइस कह सकते हैं कि अगर इससे ज़्यादा उसको रेटिंग मिलती तो गाइस वही वाला हाल हो जाता जो बहुत समय पहले हुआ था। हालांकि वैसा तो नहीं होगा इस बार। गाइस कह सकते हैं कि कलेक्शन डिसेंट रहेगी दोनों ही मूवियों की। लेकिन गाइस यहाँ पे मुझे लगता है कि ये जिस तरीके की मूवी है आ, मतलब एक स्लो पॉइजन दोस्तों मुझे लग रहा है, तो ये मूवी दोस्तों धीरे धीरे करके ये सुपर हिट का वर्डिंग ले सकती है। ये मैं आज भी बोल रहा हूँ, जबकि मेरे पास ऑक्यूपेंसी मेरे आंखों के सामने है। दोस्तों काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कल उनतीस करोड़ किया है, आज तो शोज़ गिर गए तो आधा कर लेते हैं पंद्रह करोड़ या फिर सत्रह अठारह बीस। तो गाइज़ क्या नंबर आ रहे हैं मैं आपको बताऊंगा। तो गाइज़ यहाँ पे ऑक्यूपेंसी में ध्यान देते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी डिसेंट थी लगभग साढ़े सोलह। आफ्टरनून दोस्तों ये ऑक्यूपेंसी पच्चीस परसेंट हो जाती है और इवनिंग में दोस्तों काफ़ी अच्छा छलांग लगता है, लगभग पैंतीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी देखने को मिलती है। तो भाई मुंबई में लगभग फिफ्टी गाइस ये ऑक्यूपेंसी टच कर जाती है, जो कि देखो भाई लगभग सात सौ शोज़ के साथ मेरे हिसाब से एक अच्छा अमाउंट है। बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि देखो भाई हम लोगों ने सोलह सौ शोज़ के साथ सत्तर परसेंट की ऑक्यूपेंसी मुंबई दिल्ली में देखी है जवान पठान की। देखो भाई अगर मुझे एक बात बताओ कि आ, आ, विराट कोहली जो कि गाइस काफ़ी अच्छे फॉर्म में है मान के चलो, उससे अगर किसी दिन हम लोग दोस्तों आ, एक उनका डग लग जाए, ज़ीरो में आउट हो जाए, तो गाइस देखो आ, कोई नहीं मानेगा, ऐसा होता है। तो गाइस यहाँ पे शाहरुख खान दो बार हज़ार करोड़, दो बार दो सौ करोड़ की ओपनिंग, दो बार पाँच सौ करोड़ हिंदी। तो गाइस ऐसा नहीं करेंगे तो गाइस यहाँ पे लो लगता है, कम लगता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे लोग इसी में घूम रहे हैं कि यार सौ करोड़ क्यों नहीं होगा, हज़ार करोड़ क्यों नहीं होगा। देखो भाई हर मूवी हज़ार करोड़ या फिर सौ करोड़ की ओपनिंग वाली नहीं होती, कुछ ऐसी मूवी होती है जो धीरे धीरे दोस्तों को कलेक्शन करती है। मैं भी दोस्तों देखो यहाँ पे शनिवार, संडे और मंडे बता देगा कि गाइस इसका प्रारूप क्या होगा, स्वरूप क्या होगा, क्योंकि मूवी का बजट कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, ऐसा नहीं है तीन सौ चार सौ करोड़ बजट है। हिट का वर्डिक्ट तो गाइस ये लेके रहेगी, सुपर हिट तक हो सकती है ये मूवी। लेकिन गाइस यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि आखिर दिल्ली एनसीआर में किस तरीके का हिसाब किताब है। तो आप लोग कह सकते हो कि दिल्ली दिल्ली में ऑक्यूपेंसी दोस्तों लगभग फोर्टी परसेंट की है, मुंबई से थोड़ा सा कम है लेकिन ठीक है क्योंकि शोज़ ज़्यादा यहाँ पे लगभग हज़ार के करीब शोज़ हैं, नाइन एटी नाइन शोज़ हैं। पुणे की बात करेंगे तो गाइस लगभग ट्वेंटी नाइन परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, थ्री हंड्रेड शोज़। और बेंगलुरु की बात करें थर्टी वन परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फोर फोर्टी सेवन शोज़। आज फ्राइडे है भाई, संडे नहीं है।
नाइट की ऑक्यूपेंसी ज़रूर बढ़ेगी, कल शनिवार है। दोस्तों अगर हैदराबाद की बात करेंगे तो लगभग थर्टी परसेंट की ऑक्यूपेंसी, थ्री हंड्रेड थ्री शोज़। कोलकाता की बात करेंगे तो लगभग फोर्टी सेवन परसेंट की ऑक्यूपेंसी, two ninety seven shows. Ahmedabad की बात करेंगे तो गाइस लगभग अट्ठारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फोर फिफ्टी थ्री शोज़। चेन्नई की बात करेंगे तो लगभग फोर्टी एट परसेंट की ऑक्यूपेंसी दोस्तों, वन थर्टी फाइव शोज। सूरत की बात करेंगे तो लगभग ट्वेल्व परसेंट की ऑक्यूपेंसी, टू थर्टी सेवन शोज। जयपुर की गाइस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सैंतीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, एक सौ छप्पन शोज। वहीं दोस्तों चंडीगढ़ जो कि गाइस देखो पंजाबी जगह है, एक सिटी है, तो वहाँ पे चालीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, one twenty nine shows. Bhopal twenty two percent की ऑक्यूपेंसी, लखनऊ ट्वेंटी सिक्स परसेंट की ऑक्यूपेंसी, वन सेवेंटी सिक्स शोज। मुद्दा गाइस यहाँ पे ये होगा कि आज ये किस तरीके से नंबर हासिल कर सकती है और ओवरसीज से क्या गाइस आज के दिन कलेक्शन गिरेगा या फिर बढ़ेगा। और एक्वामैन लगी है तो गाइज़ यहाँ पे मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको हिंदी का इंडिया का बताना चाहता हूँ। तो गाइज़ देखो आराम से ये जो मूवी है, हाँ शोज़ गिरे हैं, बहुत फ़र्क पड़ा है दोस्तों उससे, उसका ऑक्यूपेंसी ठीक ठाक है, लेकिन मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये जो मूवी है बीस करोड़ से तो ऊपर कुछ भी गाइज़ कुछ भी करेगी। बीस करोड़ पचास लाख रुपये, बीस करोड़ सत्तर लाख रुपये या फिर इक्कीस करोड़। मुझे अभी इक्कीस करोड़ दोस्तों दिखाई पड़ रहा है, ट्वेंटी वन करोड़, जो कि इतने शोज़ गिरने के बाद एक अच्छा अमाउंट है, क्लास के बाद एक अच्छा अमाउंट है। और यहाँ पे उनतीस करोड़ दोस्तों इस मूवी ने किया कल, तो पचास करोड़ दो दिनों में हाफ सेंचुरी। जबकि गाइज हमें आदत क्या थी, एक दिन में पचास करोड़ नेट ठोक दिए। लेकिन गाइज फिर भी ठीक है, उनतीस इक्कीस करोड़ ठीक है और पचास करोड़ दो दिनों का ठीक है, क्योंकि मूवी ऐसा कोई मार धाड़ एक्शनदार मूवी नहीं है। लेकिन गाइज आप लोग बोलोगे कि यार ये कलेक्शन इसका ग्रॉस कितना बनेगा, तो गाइज लगभग आप लोग पच्चीस छब्बीस करोड़ मान सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों पच्चीस करोड़ इसका इंडिया ग्रॉस कलेक्शन, ओवरसीज से क्या आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो देखो भाई कल लगभग तेईस करोड़ कुछ लाख रुपए की कमाई हुई है। मुझे लग रहा है कि आराम से दोस्तों ये जो मूवी है आराम से आज भी ओवरसीज में बीस करोड़ से कुछ करेगी, क्योंकि वीकेंड है। हाँ एक्वामैन लगी है, हाँ भाई साहब सलार भी दोस्तों लग गई ओवरसीज में। मुझे लगता है कि फिर भी दोस्तों ये काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर सकती है। ओवरसीज़ के रिव्यूज़ काफ़ी ज़बरदस्त हैं, तो मुझे लग रहा है कि गाइज़ यहाँ पे आज भी हम लोग बीस करोड़ तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं, लगभग फोर्टी फाइव करोड़, क्योंकि गाइस शाहरुख खान की मूवी ग्लोबल सुपरस्टार है, बिना एक्शन की मूवी ने जब तेईस करोड़ की ओपनिंग ले ली तो गाइज़ फिर क्या कहने। तो गाइज़ यहाँ पे पैंतालीस करोड़ आज भी वर्ल्ड वाइड आ सकता है, फोर्टी फाइव करोड़। इसमें इसमें गाइज़ अगर हम लोग फिफ्टी एट करोड़ की कमाई को ऐड करते हैं तो गाइज़ हंड्रेड करोड़ दो दिनों में वर्ल्ड वाइड होगा। जी गाइज़, यानी कि हंड्रेड करोड़ जो कि हमें <laughs> एक दिन की आदत थी, एक दिनों एक दिन के अंदर शाहरुख खान की मूवी हंड्रेड करोड़ से ऊपर करती थी गाइज़ कमाई। तो आप लोग कह सकते हो कि यहाँ क्लैश और गाइज़ बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत से फैक्टर हैं जो इस मूवी की कमाई को अफेक्ट डाल रहा है। हालांकि देखो बजट भी इस मूवी का जवान पठान से काफ़ी कम है, ये भी आप लोगों को देखना है। तो कुल मिला के देखो भाई सच्चाई तो यही है कि हमें जिस तरीके से उम्मीद थी वैसी कमाई नहीं हुई, लेकिन अभी वक्त है, समय है, और मुझे लगता है कि दोस्तों ये जो मूवी है ये वैसा हाल तो नहीं होगा भाई जीरो वाला, क्योंकि कमेंट्स में काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि यार फ्लॉप फ्लॉप फ्लॉप, जीरो ने 97 करोड़ की कमाई की थी भाई, ये बंदा 2000 करोड़ कमा के लाया है, तो कम से कम भी दोस्तों यहाँ पे ये जो कमाई है 250-300 करोड़ तो लाइफ टाइम में करेगी इस वक्त के हिसाब से दोस्तों मैं बोल रहा हूँ। बाकी तो आगे वक्त बताएगा, समय बताएगा। शोज़ ठीक है और ऐसा नहीं है कि सलार को कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टाइप के रिव्यूज़ मिल गए, लाइक के जी एफ गाइस, के जी एफ टाइप के रिव्यूज़ नहीं मिले हैं उसको। तो देखते हैं गाइस आगे क्या होता है। हाँ, अगर वैसे रिव्यू मिल जाते हैं उसके बराबर भी, तो गाइस यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो ऑडियंस है वो एक तराजू एक ही तरफ चली जाती है गाइस, लेकिन अभी दोनों तरफ रहेगी। क्या कुछ है कहना बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।